नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में स्वागत है और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, यहाँ पे आप डिस्प्ले पे देख सकते हो HTML list tag. HTML list tag के बारे में बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो लास्ट वीडियो हमने देखा था table tab attributes with table tag, जो टैग होता है वो कैसे यूज़ करना है, उसके अंदर जो एट्रीब्यूट होते हैं table border size, header, row, column, spacing, padding, colspan, rowspan, table styling, colour, ये सब कुछ हमने देखा था। थोड़ा बहुत आपको उस वीडियो में सब कुछ समझाया था, थोड़ा इनलाइन सी एस एस भी समझाई थी। तो यहाँ पे आज के वीडियो में बात करने वाले list tag कैसे यूज़ करना, मतलब list tag में यहाँ पे देख सकते हो उसकी एट्रीब्यूट्स की बात करें तो U L, O L, L I, D L, D T, D D, ये सब कुछ क्या काम करता है आज के इस वीडियो में बात करेंगे और विद प्रैक्टिकल। तो वीडियो लास्ट तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। और साथ में आपको ये भी कंफर्मेशन बता दूं कि प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो सारे वीडियोस, बहुत सारे पहले ऑलरेडी वीडियो आ चुके हैं जो कि बेसिक से स्टार्ट किया हमने what is HTML से। तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो HTML की प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहाँ पे आपको सारे वीडियोज़ आगे जो जितने भी मैंने बनाया है, मतलब आपको दिए, अपलोड किए अपने चैनल पे, वो वहाँ पे मिल जाएगी। तो जाके देख सकते हो, क्योंकि आगे जितने भी टॉपिक्स है वो सारे इंपॉर्टेंट ही है, आने वाले भी इंपॉर्टेंट हो गए और जो ऑलरेडी आ चुके हैं वो भी इंपॉर्टेंट ही है। तो चलिए अब स्टार्ट करते, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। तो यहाँ पे सबसे पहले यू एल, ओ एल और एल आई की बात करें। U L means define a unorder list, ये order list में नहीं लेकिन Unordered list में ये आपको लिस्ट क्रिएट करके देता है। Order list, O L means order list, ये पर्टिकुलर ऑर्डर पे काम करता है, मतलब आप जैसे ऑर्डर देंगे उस हिसाब से आपको लिस्ट बना के दे देगा। L I define list item, ये लिस्ट बनाता है। और D L, D L means define description list, ये डिफाइन करता है डिस्क्रिप्शन लिस्ट को। ये लिस्ट तर इसी तरह काम करता है लेकिन ये डिफाइन करता है डिस्क्रिप्शन लिस्ट। अब ये कैसे काम करेगा तो ध्यान रखिए। D T means define a term in description list, term in description list एक लिस्ट बनती है जिसके बारे में टर्म इन डिस्क्रिप्शन लिस्ट, लेकिन डी डी यूज़ करते हो उसी में तो होता है क्या, describe term in description list, मतलब ये काम सेम करता है लेकिन डिस्क्राइब करता है, ये डिफाइन, ये डिफाइन करता है, ये डिस्क्राइब करता है। अब ये आपको थोड़ा वर्ड में डिफरेंट देख मतलब देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि डिफाइन डिस्क्राइब क्या हो रहा है। तो मैं आपको प्रैक्टिकली जब दिखाऊंगा तो आपको बेहतर समझ में आएगा इसमें डिफरेंट क्या है। देखिए ये डिफाइन मीन्स पूरा लिस्ट दिया बनाएगा, बट ये जो है कुछ अलग करेगा, तो वो अभी प्रैक्टिकली समझाऊंगा तो बेहतर समझ में आएगा। चलिए चलते हैं प्रैक्टिकल पे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। तो लास्ट जहाँ पे हमने छोड़ा था उसी प्रैक्टिकल पे चले जाते हैं और वहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। वहाँ से स्टार्ट मतलब उस प्रैक्टिकल में ही स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे ओपन विथ कोड कर देते हैं और लाइव सर्वर भी ओपन कर देंगे अगर आज ओपन होता है तो, क्योंकि लास्ट वीडियो में ओपन नहीं हुआ था, पता नहीं क्यों, आ, कुछ रीज़न हो सकता है। तो आज अगर ओपन हो जाता है तो अभी कर लेते हैं ओपन विथ लाइव सर्वर, और मे बी कोई एरर नहीं आए, मतलब आज ओपन होने वाला है हंड्रेड परसेंट। तो मतलब राइट साइड में आपको देखने को मिलेगा ब्राउज़र, तो देख सकते हो लाइव सर्वर ओपन हो चुका है। सर्वर का आपको पता करना है तो यही देख सकते हो, इसके जो आईडी है मतलब कि सो आईपी एड्रेस है वो आप देख सकते हो। अब इसको राइट साइड में कर देते हैं, छोटा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। जो लास्ट हमने टेबल टैग यूज़ करा है वो है, स्टाइलिंग वगैरह यूज़ करा वो है यहाँ पे। तो यही हमने लास्ट वीडियो में समझाया था। तो फटाफट इसको कॉलेप्स कर देते हैं, मतलब निकाल देते हैं यहाँ से बॉडी के अंदर, यहाँ से फिर से इसको फ्रेश कर देते हैं। कंट्रोल एस करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे रिफ्रेश हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। कंट्रोल एस जैसे करते हैं ऑटोमेटिक रिफ्रेश होता है, जो कि हमें लास्ट वीडियो में रिफ्रेश करना पड़ता था सेव करने के बाद। चलिए यहाँ पे पहले तो यूज़ करते हैं कुछ भी, यहाँ पे एक काम करते हैं, एक एच वन ले लेते हैं हम, इसी I T की बात करें तो यहाँ पे कर देते हैं फ्रंट एंड, ठीक है, फ्रंट एंड कर देते हैं, एक बैक एंड करते हैं, एच वन में ही यूज़ करते हैं, ठीक है। और बैक एंड हमें नीचे करना था, फ्रंट एंड के नीचे एच वन यूज़ करेंगे और बैक एंड करेंगे, बैक एंड थोड़ा अच्छा लगे इसलिए इस, इस तरह से कर देते हैं। और फिर ठीक है, अभी दो इसमें काम चल रहा है, ठीक है। तो ये है कुछ इस तरह से, कंट्रोल एस करेंगे तो आपको इस तरह से देखने को मिलता है। अब लिस्ट और पहले तो हम यहाँ से पीपीटी में देख लेते हैं स्टार्टिंग से, UL order list and list. तो पहले हम कर देते हैं ul means order list करते हैं, तो यहाँ से कोडिंग में जाएंगे और इस ब्राउज़र को भी यहाँ से इस तरह से ओपन कर लेते हैं। फ्रंट एंड की लैंग्वेज हम यहाँ पे लेंगे, जैसे कि पहले तो हमें ऑन ऑर्डर मीन्स ul आपको यहाँ पे टाइप करना पड़ेगा, ul starting and ending tag आपको यूज़ करना पड़ेगा, और फिर इसके बाद यहाँ पे बीच में लिस्ट एल I use करना पड़ेगा। तो एल I इसको यूज़ कर लेते हैं। इसमें पहले लिखते हैं html, हम html language को ले लेते हैं। ये कॉपी पेस्ट करना है तो कर सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे मैं शॉर्टकट यूज़ कर रहा हूँ, एल I star एक रखते हैं, C S S, JavaScript, React रखते हैं, और इतने तीन चार रखते हैं, मतलब यहाँ पे मुझे तीन और क्रिएट करने हैं, तो इसका शॉर्टकट यहाँ पे एल I आ चुका है। और यहाँ पे अब रखते हैं स्टार्टिंग में सी एस एस, फिर नीचे जाते हैं जावास्क्रिप्ट, जावास्क्रिप्ट, और इसके बाद रिएक्ट, या एक काम करते हैं बूटस्ट्रैप रखते हैं, बूटस्ट्रैप क्योंकि ये तो फ्रेमवर्क की ज़रूरत पड़ेगी, इसके बिना तो काम ही नहीं करेगा। लारावेल भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत कुछ होता है इसमें फ्रेमवर्क में, बहुत सारी फ्रेमवर्क होती है। तो इसको अभी ये कंट्रोल एस करेंगे तो राइट साइड में देख सकते हो ये इस तरह से आ चुका है, जिसमें डॉट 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 आ चुका है, जिसको कहते हैं लिस्ट। लेकिन ये कौन से लिस्ट है, ये Unordered list है। Unordered मीन्स कोई ऑर्डर फिक्स नहीं है, आपने जैसे बनाया, मतलब जैसे क्रिएट किया वैसे यहाँ पे ऑर्डर बनाए। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे html को नीचे ले लेता हूँ तो क्या होता है, कंट्रोल एक्स करेंगे, सी एस एस के नीचे लगा दे तो क्या होता है, ये जैसे आप क्रिएट करेंगे वैसे नीचे यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हो चेंज हो चुका है, मतलब कि जैसे आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे अगर मैं एक और यहाँ ले लेता हूँ O L, O L tag means order list. अगर order list के अंदर यही कंटेंट हम सेम यूज़ करते हैं तो क्या होता है, यही कंटेंट मैं सेम यूज़ कर देता हूँ, ठीक है। ये कंट्रोल एक्स करेंगे और कंट्रोल we करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो order list एल आई, तो फ्रंट एंड के अंदर भी यूज़ किया, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे नंबर आ चुका है 1 2 3 4 5, मतलब सॉरी 4, तो ये एक प्रॉपर ऑर्डर में आ चुका है। अब यहाँ पे अगर मैं चेंज भी करूँ, HTML अभी यहाँ पे रखा, लेकिन इसको मैं फर्स्ट लगा दूँ तो क्या होता है, यहाँ पे सेकंड है, लेकिन इसको फर्स्ट लगा दूँ, अभी देखिए सेकंड है तो सेकंड के सामने आ रहा है, लेकिन मैं फर्स्ट यहाँ पे लगा दूँ, यहाँ पे कंट्रोल भी करेंगे, स्पेस की अभी ज़रूरत नहीं, लेकिन इसको यहाँ पे इस तरह से कर देते हैं, कंट्रोल एस करते हैं तो देख सकते हो HTML का जो पहला ऑर्डर कौन सा था, जो सेकंड था, लेकिन मैंने जैसे उसको CSS के ऊपर लगा दिया तो ये ऑर्डर फर्स्ट हो चुका। मतलब कि आप कंटेंट कुछ भी चेंज करो लेकिन ये जो चीज़ है वो चेंज नहीं होगी, सिर्फ कंटेंट का नंबर चेंज होगा, जो कि आपने जो भी, अ, यहाँ पे कंटेंट ऊपर नीचे करते हो उस हिसाब से ये ऑर्डर होगा। तो डिपेंड करता है कि आप क्या रखना चाहते हो, फर्स्ट पे क्या रखना चाहते हो, सेकंड पे क्या रखना चाहते हो, वो आप पे डिपेंड करेगा। लेकिन ये जो ऑर्डर है एक प्रॉपर ऑर्डर रहेगा, इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगा। कंटेंट के अंदर चेंज कर सकते हो लेकिन इसमें कोई चेंजिंग नहीं होगा। तो कहना मतलब कि order list इसको कहते हैं, Unordered, जो कि हमने, अ, HTML को नीचे लिया लेकिन उसमें ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ा, वो नीचे जाए आप कैसे भी लगाओ उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। जैसे कि इसको हमने कॉपी पेस्ट करा नहीं करा नहीं है यार, क्या करा यहाँ पे, इसको वापस कर लेते हैं यहाँ से कंट्रोल we और कंट्रोल एस करते हैं, तो ये प्रॉपर एक काम करते हैं, इसको बैकएंड में ले लेते हैं, ol को बैकएंड में ले लेते हैं। एक्चुअली ये जो फ्रंट एंड की लैंग्वेज है लेकिन बैकएंड में ले लेते हैं और यहाँ से कंट्रोल एक्स करते हैं ताकि हमें समझ में अच्छी तरह से आ जाए। और बैकएंड में इसको यूज़ करने के लिए इस तरह से यहाँ पे नीचे बैकएंड यूज़ नहीं करेंगे, काम करते बैकएंड को छोड़ते हैं, यहाँ पे लिख लें और Unordered list. क्यों हम हाँ, ये एक्चुअली यही हमें समझाना था तो हमने गलती करी है। ऑर्डर, ओके order list यहाँ पे ये टाइटल देना था और हमने गलती करी है, कोई बात नहीं, फ्रंट एंड एंड के एंड किया तो अब चेंज कर देते हैं। तो यहाँ पे Unordered लिखते हैं, Unordered list, तो Unordered मिक्स होना चाहिए, स्पेस के साथ नहीं, कंट्रोल एस करेंगे तो ये अब, अब सही से समझ में आ रहा है आपको <laughs> कि मैं क्या समझा रहा हूँ। ये Unordered list है और ये आप देख सकते हो H T M L, C S S, JavaScript, जिसमें कोई ऑर्डर फिक्स नहीं है, लेकिन order list में क्या है, ऑर्डर फिक्स है। आप देख सकते हो H T M L, C S S. अगर यही चीज़ मैं यहाँ पे देखिए बूटस्ट्रैप को ऊपर लगा देता हूँ, बूटस्ट्रैप एक्चुअली नीचे हमने लगाया तो वो एक नंबर 4 पे, लेकिन यही बूटस्ट्रैप मैं फर्स्ट पे लगा दूँ तो ये बूटस्ट्रैप ऊपर चला जाएगा, चला जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे नंबर 4 पे, मतलब एक प्रॉपर, अ, मेंटेन कर रहा है ऑर्डर। तो ऑर्डर और Unordered कुछ इस तरह से यहाँ पे होते हैं। अब हमारा नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट देख लेते हैं एक बार पीपीटी में। तो D L, D T N, D D ये एक साथ यूज़ कर रहे हैं हम। तो यहाँ से, अ, एक प्रॉपर वे में हमारा फॉर्मेटिंग डॉक्यूमेंट नहीं है तो ये फालतू की स्पेस को उसको छोड़ देते हैं यहाँ से, ठीक है। और ये क्लोजिंग है इसका, ठीक है, तो यहाँ से इसको स्पेस दे देते हैं। एक काम करते हैं, थोड़ा एच आर कर देते हैं ताकि थोड़ा स्पेस हमें देखने को मिले, double H R with B R, एक काम करते हैं बी आर भी कर देते हैं, तो स्पेस मिलती है हमें, तो इसको यहाँ से देख लेते हैं। ये देखिए प्रॉपर एक बढ़िया लग रहा है। अब इसमें भी ऐसा ही स्पेस दे देंगे ताकि यहाँ से वो नीचे जो हम लिखने वाले हैं वो एक प्रॉपर वे में दिखे। तो कंट्रोल सी करके इसको ही नीचे लगा देते हैं, कंट्रोल we करेंगे, फालतू के स्पेस क्यों दे रहा हूँ, कंट्रोल एस, तो एक लाइन नीचे आ चुके हैं। अब इसके नीचे हम जो भी लिखना है लिख सकते हो। तो क्या यूज़ करना हमें, यहाँ पे पीपीटी में देखा, अब फिर से भूल चुका, D L D T and D D. तो फटाफट इसको एच वन में ही लिख दे ताकि हमें बेहतर समझ में आए। इसमें यही लिख लेते हैं D L D T and D D. ये मैंने एक से ऐसे ही लिख दिया, तो कंट्रोल एस, अरे यार ब्राउज़र क्यों चला जा रहा है, ये तीन चीज़ लिख दी है, ठीक है। और अब यूज़ करेंगे, ये अभी मैंने एच वन में लिखा है, ऐसा नहीं कि ये इस तरह से आएगा। अभी देखिए मैं क्या करता हूँ, डिस्क्रिप्शन लिस्ट, तो डी एल का यूज़ करेंगे, डी एल टैग, और यहाँ पे इस तरह से आ चुका है। अब मैं डी टी का यूज़ करके कोई भी डाल देता हूँ, डी टी टैग यूज़ करेंगे, डी टी में हम यूज़ करेंगे बैकएंड की थोड़ी बहुत लैंग्वेज यूज़ करें, P H P, dot net, ये सब कुछ यूज़ करेंगे। लेकिन अभी मैं एक और यूज़ कर रहा हूँ डी डी, डी डी में हम कर रहे कर रहे हैं यहाँ पे डॉट नेट, तो डॉट नेट ये मैंने यूज़ करा और यही कॉपी पेस्ट हम कर सकते हैं, नो डाउट कर सकते हो, लेकिन फिर से मैं डी टी यूज़ करूँगा। डी टी डी डी दोनों डिफरेंट है, ध्यान रखिए। डी टी में कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ भी इस टाइम एक्चुअली ये रिएक्ट क्रिएटिंग के लिए होता है, लेकिन अभी यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। या फिर एक काम करता है, डेटाबेस का ले ले लेते हैं, मोंगो डी बी, एस क्यू एल ये हो सकते हैं, मोंगो डी बी, मर्नस्टैक, ये सब कुछ मतलब हो सकता है। और डी डी के अंदर हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे एस क्यू एल इस टाइम यूज़ कर रहे हैं, फालतू मतलब फालतू नहीं <laughs> क्या बोल रहा हूँ, फालतू थोड़ी ना है, आ, मतलब कोई भी एक्स्ट्रा मैंने आ, दिखाने के लिए यूज़ किया है, बाकी ये सीक्वेंस में नहीं है। आ, तो देख सकते हो मैंने अभी डी एल यूज़ किया यहाँ पे, ये क्लोजिंग इसका आ चुका है। डी टी यूज़ किया है, पी एच पी अभी मैंने सेव नहीं किया क्योंकि राइट साइड में रिफ्रेश आपने देखने, देखने को नहीं मिलेगा। डी टी यूज़ किया, इसमें पी एच पी आएगा। डी डी यूज़ किया जिसमें डॉट नेट आ चुका। डी टी फिर से यूज़ किया जिसमें मोंगो डी बी आ चुका है। डी डी आ चुका है फिर से ये वाला डी टी, तो एस क्यू एल आ चुका। अब मैं इसको सेव करके देखता हूँ कैसा आपको आउटपुट देखने को मिलता है। तो अब आपको आउटपुट देखने को मिलेगा वो ज़बरदस्त देखने को मिलेगा। तो इस तरह से अगर आपको क्रिएट करना है तो कर सकते हो, बट कैसे, कंट्रोल एस। अब देख सकते हैं राइट साइड में इसका जो आउटपुट यहाँ पे देख सकते हो, ये कुछ इस तरह से एक काम करते इसको बड़ा कर लेते हैं अभी इस टाइम। तो देख सकते हो D D D L D D, D L means पूरा एक अंडर डिस्क्रिप्शन में आ, जा, आ जाएगा। डी टी मीन्स डी टी ने क्या यूज़ किया, पी एच पी, मतलब एक प्रॉपर लिस्ट की तरह ही काम करता है, लेकिन सामने ये इस तरह से बुलेट्स नहीं आएंगे जिसमें लिस्ट यूज़ कर सकते हो, जो डेटा लिस्ट मतलब सॉरी डेटा डिस्क्रिप्शन मतलब कि डेटा टर्म डिस्क्रिप्शन कह सकते हैं। तो वो एक आ चुका है, लेकिन यहाँ पे कोई बुलेट्स वगैरह नहीं आया।
बट जैसे dd यूज़ किया तो dd कुछ इस तरह से राइट साइड में आ चुका है फिर से, ठीक है। ओके, यहाँ पे एस क्यू एल, हाँ ओके ठीक सही है, कोई दिक्कत नहीं। तो dd, अ, मतलब राइट साइड में आ चुका है, लेकिन फिर से मैंने dt यूज़ किया जिसमें मोंगोडीबी लिखा था। ये थोड़ा ज़्यादा वर्ड लॉन्ग है इसलिए आपको ऐसा दिख रहा होगा। तो एक काम करते हैं, अ, इसको ना मोंगोडीबी करके सिर्फ डीबी कर देते हैं, डेटाबेस, क्योंकि वर्ड लॉन्ग है तो आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो एक काम करते हैं, इसको रिफ्रेश करके वापस ब्राउज़र में चले जाते हैं। ये हो चुका है, आप देख सकते हैं प्रॉपर डे वे में दिख रहा है। मतलब कि P H P, P H P के अंदर dt लगा, वो राइट, लेफ्ट साइड में है, अ, आपके जो आप सामने बैठे इस हिसाब से, सिस्टम के हिसाब से राइट साइड में कैसे कह सकते हैं। dd लगाया तो ये डॉट नेट यहाँ पे आ चुका है। अ, फिर से dt लगाया तो इस तरह से डीबी आ चुका है, फिर से dd लगाया तो कुछ इस तरह से आ चुका है। मतलब इस तरह से आपको क्रिएट करना है कोई लिस्ट वगैरह, तो फिर आप ये dd, dl और dt का यूज़ कर सकते हो। dl means पूरा डिस्क्रिप्शन ही, यहाँ पे पूरे dl के अंदर सब कुछ आप dt, dd use कर सकते हो। तो ये चीज़ मैंने आपको समझा दी, कुछ इस तरह से काम करती है लिस्ट और टैब, list tag. तो होप सो आपको शायद ये सारी समझ में आ चुकी होगी। और ये था आज का वीडियो। तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.